ये हैं लक्ष्मी मीडिया वेंचर्स और आप देख रहे हैं वोईस टीवी खबर सबसेते नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कुमल गुप्ता वोईस टीवी पर आपका स्वागत है आवारा सांडों ने विजय टॉकिश के पास आदे घंटे से अधिक देर तक किया तांडब जिहां सांड आपस में भिड़े और एक मोमोस का ठेला पल्टा दो बाईकें आई चपेट में दुकानदारों ने बताया कि नगरनिगम की लापरवाही से ही यह हुआ है जिहां यहां लगा रहता है कूडे का ठेल अगर नियमित कूडा उठे तो ना हो यहां सांडे कत्रित सिरोजाबाद नगरनिगम छेत्र विजय टॉकिश के पास रात दो सांड लगे कूडे के ठेल के पास एकत्रित हो गए बता दें ये व्यस्त बाजार है पास ही मोमोस का ठेला तो दूसरी तरफ कई दुकाने भी खुली रहती हैं कुछ दिर बाद अचानक दोनों सांडों में घमासान मच गया एक अन्य सांड भी वहां आ गया और इस तरह से काफी जबरदस्त युद इन सांडों के बीच करीब आदे घंटे से अधिक चला इस दोरान तीन बाईकें चपेट में आई और दो बाईक तूट गए वहीं मोमोस का ठेला भी पलट गया उसका भी काफी नुकसान हुआ है तो दूसरा एक अन्य दुकान का काफी सामान भिड़त के दोरान चपेट में आ गया जिससे उसका भी नुकसान हुआ दुकानदार राजू का कहना था कि नगरनिगम की लापरवाही से ये सांड यहां एकत्रत होते हैं यहां कूडा नियमित नहीं उठता धेड लग जाता है और कई बार कहा गया लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुए दूसरे दुकानदार का कहना रहा कि यहां सभी दुकानदार कूडा डालते हैं नगरनिगम की ओर से कोई ध्यान नहीं दिया गया कई बार अवगत कराया है फिर भी कोई ध्यान नहीं दिया इन सब बातों के बीच एक बड़ी बात ये भी है कि आवारा सांडों को पकड़नी की जिम्मिदारी आकर किसकी है शहर में सुबास तराहा वो उसके आसपास इन्हें देखा जा सकता है अकसर फिरुजबास से शेखर यादफ की रिपोर्ट वह लड़ाई में उतिनी करनी मुडवेड हो इन दोनों में कि जनतान रोग नहीं कोशिच करी बहुत अद्दे चाले फेगे पानी डाला बहाई तब भी नहीं वांगे कि यह नों नुक्सान के में बाइक तोड़ गए और बड़ावर में एक दोड़ावर में नुक्सान था रोड़ एक बाद तो साँन हैं मोु मारते हैं रहना को मिलता रहना कोई मिलने के बाएफ भार रोड़ थीलिफ़ थी दूब उखबिखान ऐनने पर लड़ हम उनुक्सान होता है जाने नुक्सान होसी न लगड़ो आप। कितना दो अखबवा होगा दोसान मेरा कंसो क मेरा अजार पारहस नुक्सान हुआ है मेरा अभी और कुछ कुछ हुआ था यहां पर यहां पर इसके सिखाव में कई बाभू को रचुका हुआ हुआ है यह वा है इसके तबज्जे देता नहीं है